खबरों की दुनिया से जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अगर आप भी देना चाहते हैं कोई खबर या जानकारी तो इन नंबरों पर करें संपर्क।
सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव और सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव जनवादी जनक्रांति यात्रा के समापन कार्यक्रम में पहुँचे। सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव ने जनवादी पार्टी सोशलिस्ट के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय चौहान का स्वागत किया और यात्रा के लिए बधाई दी। बता दें कि लखनऊ स्थित सपा कार्यालय में जनवादी कार्यकर्ता यात्रा के समापन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने सपा में शामिल होने वाले नेताओं को बधाई दी और कहा कि हर वर्ग के लोग साथ जुड़े रहे हैं। अखिलेश यादव ने एक बार फिर उनकी अब की बार 400 पार का नारा दिया। उन्होंने कहा कि जहाँ से ये यात्रा निकली है और वहाँ से बीजेपी साफ़ है, इसलिए सपा कहती है अब की बार 400 पार। इस दौरान अखिलेश यादव ने महँगाई को लेकर बीजेपी सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, लगातार पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ रही हैं। किसान की आय दोगुनी नहीं हुई, लेकिन सिलेंडर का दाम ज़रूर दोगुना हो गया। उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी ने डायल सौ को बर्बाद कर दिया। आपको बता दें कि इससे पहले अखिलेश यादव की मौजूदगी में मंजिला विवेक सिंह और ईशान सिंह ने सपा की सदस्यता ग्रहण की। वहीं बसपा छोड़कर आए संजीव त्यागी ने भी अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ सपा ज्वाइन की। दरअसल विधानसभा चुनाव से पहले सपा ने सत्ता में वापसी के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। पार्टी योगी सरकार की नाकामी और सरकार कट और सपा सरकार में हुए विकास कार्यों को लेकर जनता के बीच जा रही है और एक बार फिर 2022 में अखिलेश यादव को सीएम बनाने की अपील कर रही है। सब्सक्राइब करें ABnews INDIA के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।